नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्नावली श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 11 APRIL 2020 और आज के हमारे प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित होंगे, आइए सबसे पहले एक नज़र डालते हैं। पहले प्रश्न में हम जानेंगे कि किस देश के प्रधानमंत्री का निधन कोविड नाइन्टीन के कारण हो गया है। हमारा दूसरा प्रश्न आधारित होगा विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता की नियुक्ति पर। तीसरे प्रश्न में हम बात करेंगे भारत में उपभोक्ता समाचार के लिए कितने लोग कितने प्रतिशत भुगतान करते हैं। चौथे प्रश्न में हम जानेंगे कि 2020 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवारी से किसने अपना नाम वापस ले लिया है। पांचवें प्रश्न में जानेंगे कि किस राज्य सरकार ने राज्य में एस्मा लागू किया है। छठा प्रश्न आधारित होगा प्राण वायु पोर्टेबल वेंटिलेटर पर, जानेंगे कि किसने इसको डेवलप किया है। सातवें प्रश्न में हम जानेंगे एनएचएआई द्वारा सबसे अधिक राजमार्ग निर्माण किस वित्तीय वर्ष में हुआ है, इसके बारे में। आठवें प्रश्न में हम जानेंगे कि किस देश द्वारा 1.7 लाख व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण कवर प्रोवाइड किए गए हैं। नौवें प्रश्न में हम बात करेंगे अभिनेता बुलेट प्रकाश के निधन पर। वहीं दसवां प्रश्न आधारित होगा रवांडा के तुत्सी समुदाय के उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर। तो हमारे पास पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री का कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है? हमारे पास ऑप्शन है सीरिया, लीबिया, इराक या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, लीबिया। लीबिया के पूर्व प्रधानमंत्री महमूद जिब्रील का कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है। महमूद लीबिया के उदारवादी दलों के गठबंधन के पूर्व प्रमुख थे। लीबिया की राजधानी त्रिपोली है। मुद्रा के बारे में बात करें कि लीबिया की क्या है तो दीनार एवं वर्तमान में लीबिया के प्रधानमंत्री जो हैं वो फैज अल सरराज हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता किसे नियुक्त किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है रवीश कुमार, अनुराग श्रीवास्तव, ओम प्रकाश या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जिसका सही उत्तर है वो है अनुराग श्रीवास्तव। विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। वे रवीश कुमार का स्थान लेंगे। अनुराग श्रीवास्तव उन्नीस सौ निन्यानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। वे इससे पहले इथोपिया और अफ्रीकन यूनियन के राजदूत थे। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में किस संस्था द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार भारत के लगभग एक चौथाई उपभोक्ता समाचार के लिए भुगतान करते हैं? हमारे पास ऑप्शन है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, विश्व व्यापार संगठन, विश्व आर्थिक मंच या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है विश्व आर्थिक मंच। विश्व आर्थिक मंच द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार भारत के लगभग एक चौथाई उपभोक्ता समाचार के लिए भुगतान करते हैं। विश्व आर्थिक मंच द्वारा चीन, जर्मनी, भारत, दक्षिण कोरिया, ब्रिटेन और अमेरिका सहित छह बाजारों में समाचार और मनोरंजन उपभोक्ताओं का सर्वेक्षण किया गया। इनमें 60% उपभोक्ता मीडिया सेवा के लिए पंजीकृत हैं।
हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने 2020 अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवारी से अपना नाम वापस ले लिया है? हमारे पास ऑप्शन है, हमारे पास ऑप्शन है Bernie Sanders, Joe Biden, Donald Trump या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है A, Bernie Sanders. Senator Bernie Sanders ने 2020 अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवारी से अपना नाम वापस ले लिया है। इसी के साथ डेमोक्रेटिक पार्टी जो कि बिडेन के नाम से नॉमिनेशन का रास्ता साफ हो गया है। बर्नी सैंडर्स कई बार भारत की मोदी सरकार की आलोचना कर चुके हैं। इसकी वजह से वे अमेरिका के बाहर भी सुर्खियों में रह चुके हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा राज्य में एस्मा लागू कर दिया गया है? हमारे पास ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ESMA essential services management act लागू करने की घोषणा की गई है। कोविड 19 के बढ़ते हुए मामलों के कारण इसे लागू किया गया है। आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून यानी कि एस्मा हड़ताल को रोकने के लिए लगाया जाता है। एस्मा लागू होने के बाद यदि कर्मचारी हड़ताल में शामिल होता है तो यह अवैध और अपराध माना जाता है। एस्मा लागू करने से पहले इससे प्रभावित होने वाले कर्मचारियों को किसी समाचार पत्र या अन्य दूसरे माध्यम से सूचित किया जाता है। एस्मा अधिकतम छह महीने के लिए लगाया जा सकता है। हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने वेंटिलेटरों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए प्राणवायु नामक कम लागत वाला पोर्टेबल वेंटिलेटर विकसित किया है? हमारे पास ऑप्शन है IIT Roorkee, IIT Kanpur, IIT Madras या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, आईआईटी रुड़की। आईआईटी रुड़की ने वेंटिलेटरों की बढ़ती हुई मांग को पूरा करने के लिए प्राणवायु नामक कम लागत वाला पोर्टेबल वेंटिलेटर विकसित किया है। भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा आयोजित सेमिनार में 450 कंपनियों के प्राणवायु वेंटिलेटरों का डिजाइन प्रस्तुत किया गया है। यह पोर्टेबल वेंटिलेटर मॉडिफाइड रेलवे डिब्बों के लिए सर्वाधिक अनुकूल हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा सबसे अधिक राजमार्ग निर्माण किस वित्तीय वर्ष में किया गया? हमारे पास ऑप्शन है 2018-19 में या 2019-20 में या 2017-18 में। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर है 2019-20 में। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने हाल ही में घोषणा की है कि वित्तीय वर्ष 2019-20 में तीन हजार नौ सौ उन्नासी किलोमीटर राजमार्गों का निर्माण पूर्ण कर लिया गया है, किंतु इस वर्ष के लक्ष्य 4500 किलोमीटर के लक्ष्य को अभी प्राप्त नहीं किया जा सका है। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत को 1.7 लाख व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण कवर किस देश से प्राप्त हुए हैं? हमारे पास ऑप्शन है अमेरिका, ब्रिटेन, चीन या जापान। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, भारत को एक दशमलव सात लाख व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण कवर चीन से प्राप्त हुए हैं। देश के अस्पतालों में कुल एक दशमलव नौ शून्य लाख उपकरण वितरित किए जाने हैं। वर्तमान में भारत में लगभग तीन दशमलव आठ सात लाख व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण उपलब्ध हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रसिद्ध हास्य अभिनेता बुलेट प्रकाश का निधन हो गया, वे किस फिल्म इंडस्ट्री से थे? हमारे पास ऑप्शन है मराठी, कन्नड़, भोजपुरी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है कन्नड़। प्रसिद्ध हास्य अभिनेता बुलेट प्रकाश का निधन हो गया, वे कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री से थे। रॉयल इनफील्ड बुलेट मोटरसाइकिल के प्रति उनके लगाव के कारण उन्हें बुलेट नाम दिया गया था। उन्होंने 2015 में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता भी ग्रहण की थी। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में रवांडा के तुत्सी समुदाय के उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? हमारे पास ऑप्शन है आठ अप्रैल, सात अप्रैल, छह अप्रैल या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, सात अप्रैल को। रवांडा के तुत्सी समुदाय के उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस सात अप्रैल को मनाया गया। यूनेस्को द्वारा इसे मनाए जाने का उद्देश्य दुनिया को ऐसे नरसंहार और अपराध के परिणामों के बारे में शिक्षित करना है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाए जाने की घोषणा साल दो हज़ार तीन में की गई थी। इस नरसंहार में हुतू जनजाति से जुड़े चरमपंथियों ने अल्पसंख्यक तुत्सी समुदाय के लोगों और अपने राजनीतिक विरोधियों को निशाना बनाया था। इस नरसंहार में सौ दिन में तुत्सी समुदाय के आठ लाख से अधिक लोगों की हत्या कर दी गई थी। रवांडा मध्य पूर्व अफ्रीका में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी किगाली है एवं मुद्रा रवांडा फ्रैंक है। तो ये थे आज के हमारे समसामयिक मुद्दों से संबंधित दस प्रश्न। मिलते हैं कल नए दस प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।